स्वास्थ्य मंत्री के गृह जिला में स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की हालत पहले ही खस्ता है। ऊपर से स्वास्थ्य कर्मचारियों की बदसलूकी मरीजों व उनके परिजनों को मानसिक रूप से प्रताड़ित करती है। सोलन क्षेत्रीय अस्पताल में आए दिन मरीजों व उनके परिजनों से बदसलूकी के मामले सामने आते हैं। मंगलवार सुबह भी ऐसा ही मामला सामने आया, जब कुछ लोग सपरून में अचेत अवस्था में पड़े मरीज को मानवता के नाते ऑटो के माध्यम से अस्पताल ले गए। स्थानीय महिला ने 108 एंबुलेंस को भी कॉल किया, लेकिन एंबुलेंस समय पर नहीं पहुँची। हालाँकि जब व्यक्ति अस्पताल पहुँचे तो वहाँ पर 108 की गाड़ियाँ खड़ी थी, जिससे आपातकाल सेवा के नाम से जाने जाने वाली यह सेवा भी अपने मकसद में कामयाब होती नजर नहीं आ रही है। अस्पताल के एक रेडियोलॉजिस्ट जो कि सीटी स्कैन करने आया, उसने अपने आप को तीस मार खां समझा। उसने कई ऐसे शब्द बोले जो कि अस्पताल जैसी जगहों पर किसी को भी शोभा नहीं देते। जिसके साथ बदसलूकी हुई, उन्होंने इसकी शिकायत चिकित्सा अधिकारी एस एल वर्मा को लिखित में दी है। एस एल वर्मा ने बताया कि कर्मचारी की पहले भी कई बार दुर्व्यवहार की शिकायतें आई है। उन्होंने स्टाफ की कमी का रोना रोया व उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया। उन्होंने बताया,
पहले भी इसकी एक दो बार शिकायत आई है। मदन है एक कर्मचारी मेरे पास जो है ना जो रेडियोग्राफर का काम करता है। एक्चुअली में हमारे पास जो है ना कुछ कर्म, कर्म कर्मचारी जो है ना हमारे पास रेडियो रेडियोग्राफर जो है ना वो कम हो गए हैं, कुछ एक रिटायरमेंट हुई है। तो पहले भी इसकी शिकायत आई है मेरे पास और उस शिकायत के रहते मैंने कार्रवाई भी की है, इसके खिलाफ जो है ना काफ़ी सख्त कार्रवाई की है। इसको जो है ना एक्सरे से हटा के अल्ट्रासोनोग्राफी में मैंने काफ़ी दिन रखा और क्योंकि अब कर्मचारियों की कमी होती रहती है, कोई रिटायरमेंट है, कोई आदमी ट्रांसफ़र होकर चला जाता है, तो उस कमी की वजह से फिर मेरी मजबूरी हो गई कि मेरे को जो है ना इनको रोटेशन में लगाना पड़ा। साथ में एक दिक्कत और भी है कि हमारे पास ईसीजी की जो है ना जो टेक्नीशियन है वो नहीं है। तो ईसीजी की कोई ऐसी एक ऐसी इन्वेस्टिगेशन है जो कि किसी भी वक्त और किसी भी टाइम जो है ना करनी पड़ सकती है, तो उसके लिए उसका काम भी ईसीजी टेक्नीशियन की जगह रेडियोग्राफर से ही लिया जाता है। तो ये सारी बातें आपके माध्यम से मेरे संज्ञान में आई हैं और ये आश्वासन देता हूँ आपको कि आप इसके खिलाफ जो है ना सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, ताकि आइंदा जो है ना किसी भी व्यक्ति से दुर्व्यवहार ना करे और अपना थोड़ा सा जो है ना वो अपने आप को सुधारे।
निश्चित तौर पर स्वास्थ्य मंत्री जी, आपके राज में कुछ स्वास्थ्य कर्मी बेखौफ अस्पतालों में अपनी दादागिरी दिखा रहे हैं। अब देखना होगा स्वास्थ्य विभाग इस कर्मचारी पर क्या कार्रवाई करता है, बिल्ली के गले में घंटी बांधने का साहस करता भी है या फिर मरीजों को व उनके परिजनों को इसी तरह से प्रताड़ित किया जाएगा।